कि मैंने आदेनिया सभाबती जी मुझे मुझे पिछला पिछले वर्ष का वो प्रसंग बराबर याद है उस सदन में हम बैठते थे और देश के प्रधान मंत्री की आवाज को गला गोंटने का बर्पूर प्यास किया रहे हैं हम बड़े धैरिये के साथ बड़ी नमरता के साथ आपके एक एक शब्द को सुनते रहे हैं और आज भी आप न सुनने की तयारी के साथ आए हैं आप न सुनने की तयारी के साथ आए हैं लेकिन मेरी आवाज को आप गमा नहीं सकते हैं देश की जंता ने इस आवाज को ताकत दी हुई है देश की जंता के आसिजवात से आवाज लिकल रही हैं और इसलिए आपने पिछली बार मैं भी इस बार पूरी तयारी के साथ आया हुई तो मैंने सोता हुदा कि शायद आप जैसे वेक्तिस हजन में आये हैं तो मर्यादाओं का पाहन करेंगी लेकिन डेर पौने दो घंटे तक क्या जुल्म किया था आप लोगोंने मुझ पर और उसके बाद भी मैंने एक भी शब्दों की मर्यादाय तोड़ी नहीं थे हमको बहुत सुनाया गया है और अपने सुना है लोग तंत्र में आपका कहने का अधिकार है और हमारी सुनने की जिम्मेबादी है और आज जो भी जो भी बाते हुई है उसको मुझे देश के सामने रखनी चाहिए और इसलिए मैं प्रयास करूंगा अधनिया सभावतिग जी यह जब सुनता हूँ उधर भी सुना इधर भी सुना मेरा विस्वास पक्का हो गए कि यह पार्टी सोच से भी आउट्डेटर हो गई है और जब सोच आउट्डेटर हो गई है तो उन्होंने अपना कामकाज भी आउट्सोर्स कर दिया देखते ही देखते इतना बड़ा दल इतने दशकोत पर तक देश पर राज करने वाला दल आइसा पतन आइसी गिरावट हमें खुशे नहीं हो रही है अमारी आपके प्रदी अमारी आपके प्रदी संबेदना हैं लेकिन डॉक्टर क्या करेगा जी पेशन्ट कूद आगे क्या बोलू आदेने सवामती जी ये बात सही है कि आज बहुत बड़ी-बड़ी बाते होती है सुन्ने की ताकत भी खो चुके है झाल